दोस्तो अगर आपको भी CID शो दखना पसंद है और आप CID में इंस्पेक्टर अभिजीत और डॉक्टर तारीका और इंस्पेक्टर दया और इंस्पेक्टर श्वया की लव स्टोरी को देखना पसंद करते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चानल एपेम पिक्सेल्स को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सबस्क्राइब और साथ में जो बेल आइकन यारी की जो घंटी का बटन है नीचे उसको दबाके औल से लिट कर ले तो दोस्तो पहले तो मैं आप सबसे और सोस्याल डिश्टनसिंग का पालन करिए यह जो समय है दोस्तो इसको भी हम आसानी से पार कर लेंगे और हम सब ठीक रहे यही मेरी भगवान के पास प्रार्थना है तो दोस्तो अगर मैं बात करूँ CID के आने वाले सीजन 2 के बार में जिसमें आपको कई एक नहीं दो न से वो लोगों को काफी पसंद आ रहा था और आप भी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों कि CID के सीजन 1 में आपको अभिजीत और दोक्टर तारिका की बीच की नोगजोक उन दोनों की रोमान्स आपको कैसा लगता था इसके अलाबा दोस्तो एक और रोमान्स की यहां दोस्तों आज हम बात करेंगे इसी विशेपर और आपको बता दूँ कि CID के जो इनस्पेक्टर दया है यानि कि दयानन शत्ती वो जब से CID शुरू हाता तभी से शो का हिस्सा है और इंस्पेक्टर श्रया जो है वो कुछ साल बाद CID में आई थी उसके बाद दोस् दोस्तों CID का जो शो है वो ऑक्टवर 2018 को बंद हो गया था और यह शो बंद होनके बाद कई सारे लोगों का मन जो है वो उदास हो चुका था अगर CID शो बंद होनके बाद आपका मन भी स्याड हुआ था तो आप नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइए तो दोस्तों CID के इंस्पक्टर दया और श्रेया की जो लफचुरी है वो सीजन वान से ही शुरू हो गई थी दोनों का एक दूसरे के लिए जो क्यार है जो प्यार था वो लोगों को काफी पसंद आ रहा था और आज भी लोग उस लफचुरी को देखना पसंद करते हैं इसलिए शायद CID का जो नया सीजन आने वाला है उसमें आपको इंस्पक्टर दया और श्रेया की जो लफचुरी है वो कंटीनू होता हुआ नजर आएगा और बात ये तक सुनने को मिल रही है कि इन दोनों की शादी जो हो सकती है CID के शो में जी हां दोस्तों रियल लाइफ में दोनों ही से उसको CID के जो प्रेडूसर से हैं जो मेकर से वो कंटीनू रखेंगे CID के सीजन तू में भी तो दोस्तों आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताएगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा मैं मिलता हूँ आप सबसे नेक्स वीडियो में